बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to smiley food और मैं हूं Nahid. आज हम बनाएंगे Fish Curry. तरी वाला ये सालन आप किसी की दावत में भी बना सकते हो। सॉफ्ट और जूसी Machli ka salan मेरे तरीके से बनाओगे तो इंशाल्लाह घर में सभी को पसंद आएगा। तो चलिए टेस्टी Fish Curry किस तरह बनाती हूँ देख लेते हैं। Fish Curry बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक किलो रोहू फ़िश ली हूँ और इसे अच्छे से साफ़ करके मैंने धो ली हूँ। देखिए बड़े पीस रखे हैं मैंने मछली के, तो आप अपने हिसाब से छोटे बड़े पीस करवा सकते हो। इसमें एक ही कांटा है, आप देख सकते हो, तो बच्चे भी इसे आराम से खा लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें नमक और नींबू लगाएंगे जिससे कि मछली के अंदर तक टेस्ट अच्छा सा आ जाए। नमक डालेंगे टेस्ट के मुताबिक, छोटा आधा चम्मच हल्दी पाउडर। अब मछली के अंदर चटपटा सा टेस्ट देने के लिए एक नींबू का रस डालेंगे हम। नमक, हल्दी और नींबू का रस लगाकर 10 मिनट के लिए रख देना है ताकि मछली के अंदर तक अच्छा सा टेस्ट आ जाए। वहाँ तक हम Fish Curry के लिए मसाला भी तैयार कर लेंगे। तो अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसे। तो इस तरह से हम फ़िश को नमक, हल्दी और नींबू का रस लगा कर रखेंगे तो बढ़िया सा टेस्ट भी आ जाता है। देखिए फ़िश में सभी चीज़ें अच्छी तरह से लगा दी है। अभी 10 मिनट के लिए इसे साइड में रख लेते हैं और मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मसाले में मैंने एक बड़े साइज़ की प्याज ली हूँ, इस तरह से बड़े टुकड़े में काट कर। थोड़ा सा हरा धनिया है, आधा चम्मच ज़ीरा है, दो हरी मिर्च है, तीन छोटे साइज़ के टमाटर ली हूँ मैंने। अगर बड़े टमाटर हो तो दो टमाटर ले सकते हो आप। यहाँ पर 12 से 15 लहसुन की कलियाँ है और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। तो मिक्सर जार में हमें इसे पीस लेना है और इसका पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। धनिए को काट कर डाल देते हैं और इसका पेस्ट बना लेते हैं। देखिए सभी चीज़ों का पेस्ट मैंने तैयार कर लिया है। इसमें टमाटर और प्याज डाली थी जिसकी वजह से पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो ये पेस्ट रेडी है हमारा। 10 मिनट हो गए, फ़िश में मसाला अच्छी तरह से लग गया है। अब एक पैन रखा है गैस पर और उसमें थोड़ा तेल डालेंगे। यहाँ पर हमें फ़िश को थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। तेल गर्म हो गया है, मछली के एक एक पीस को डालेंगे हम और बस 2 से 3 मिनट के लिए फ़िश को हमें दोनों तरफ से फ्राई कर लेना है उलट पलट कर। गैस की फ्लेम मैंने मीडियम कर दी है।
यहाँ पर दो मिनट हो गए, फ़िश को हम पलट लेते हैं। बहुत ज़्यादा भी हमें फ़िश को फ्राई नहीं करना है, बस दो से तीन मिनट ही हम इसे फ्राई करेंगे, बाकी इसे मसाले में पकाएंगे। और वैसे भी फ़िश बहुत जल्दी गल जाती है। इस तरह से जब हम फ़िश को थोड़ा फ्राई करके लेते हैं तो हमारी जो Fish Curry है उसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आ जाता है। यहाँ पर एक से दो मिनट हो गए, ये फ़िश हमारी हो चुकी है, इसे निकाल लेंगे हम। तो आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा भी मैंने इसे फ्राई नहीं किया है। बाकी बची हुई फ़िश को भी इसी तरह से दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। और ये जो तेल बच जाएगा उसी में हम फ़िश की करी बना लेंगे। ये फ़िश भी फ्राई हो गई है तो मैं गैस बंद कर देती हूँ और हल्के हाथों से मछली को निकाल लेंगे हम। ये देखिए सभी फ़िश को मैंने एक बर्तन में निकाल लिया है। अभी इसे साइड में रख लेते हैं और फ़िश की करी बना लेते हैं। तो इसी तेल का हम इस्तेमाल कर लेंगे। गैस पर मैं एक कढ़ाई रख देती हूँ। थोड़े से इसमें मेथी के दाने डालेंगे, इससे Fish Curry में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और मेथी दाने को अच्छी तरह से फ्राई होने देंगे। ये देखिए मेथी के दाने अच्छी तरह से हो चुके हैं। अब गैस की फ्लेम धीमी कर देंगे और इसमें डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इससे कलर बहुत ही अच्छा आ जाता है हमारी करी में। तो गैस की फ्लेम धीमी ही रखें ताकि मिर्ची हमारी जले नहीं। अब जो हमने पेस्ट बनाया था टमाटर प्याज का, वो डाल देते हैं। एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी हल्दी पाउडर भी डाल देते हैं और नमक यहाँ पर थोड़ा सा डालेंगे ग्रेवी के हिसाब से। फ़िश में भी हमने नमक डाला है तो नमक देखकर डालना है। अब ये मसाले को हमें मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से भून लेना है, क्योंकि हमने यहाँ पर प्याज और टमाटर वगैरह जो भी लिया था वो कच्चा लिया था। तो ये मसाले को हमें बहुत ही अच्छी तरह से भून लेना है ताकि प्याज का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और Fish Curry में हमारे बहुत ही अच्छा टेस्ट आए। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम ये मसाले को चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर लगभग चार से पाँच मिनट हो गए मसाले को भूनते हुए। थोड़ा सा मैं इसमें पानी डालूंगी, एक से दो चम्मच, और फिर से एक मिनट के लिए मसाले को भून लेती हूँ। तो मसाले में से तेल ऊपर आ जाए वहाँ तक ये मसाले को हमें अच्छी तरह से भून लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हो मसाले में से तेल निकल रहा है। हमने मसाले को बहुत ही अच्छी तरह से भून लिया है। जो प्याज का कच्चापन था, अदरक लहसुन टमाटर वगैरह सभी अच्छी तरह से इसमें भुन चुके हैं। अब ग्रेवी के हिसाब से इसमें हम पानी डालेंगे, क्योंकि फ़िश को हमने पहले से थोड़ा सा फ्राई करके लिया है। अगर मसाले में फ़िश डालकर पानी डालेंगे तो उसे पकने में टाइम नहीं लगता है और फ़िश हमारी गलकर ज़्यादा टुकड़े ना हो जाए, इसीलिए पहले पानी डाल देंगे ग्रेवी के हिसाब से और पानी को अच्छी तरह से पकने देंगे। तो आप अपने हिसाब से इसमें पानी डाल सकते हो।
पहले एक गिलास डाला मैंने और अब आधा गिलास डाल रही हूँ। आप अपने हिसाब से इसमें पानी डाल सकते हो। तो टोटल डेढ़ गिलास पानी डाल दिया है मैंने। एक बार अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। अब इस करी में एक से दो अच्छे से उबाल लाएंगे हम और इसमें पानी अच्छी तरह से पक जाएगा, यानी हमारी करी अच्छे से पक जाएगी। तो उसमें फ़िश डाल देंगे हम। तो इसे अच्छी तरह से एक दो उबाल आने देते हैं हम। तो देखिए यहाँ पर अच्छी तरह से इसमें उबाल आ गया है। पाँच मिनट तक मैंने ये ग्रेवी को अच्छे से पका लिया है। तो ये ग्रेवी में उबाल लाना बहुत ही ज़रूरी है ताकि जब हम इसमें मछली डालें हम तो मछली तो फटाफट से हो जाएगी, इसीलिए ग्रेवी का पकना बहुत ज़रूरी है। अब इसमें फ्राई की हुई फ़िश डाल देते हैं हम। तो देखिए लग रहे हैं ना चिकन के पीस होते हैं उस तरह से। तो ये सभी पीसेस को हम डाल देते हैं इसमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हल्के हाथों से इसे मिक्स करेंगे और बस तीन से चार मिनट के लिए ही इसे हमें पकाना है, क्योंकि मछली को हमने पहले से थोड़ा फ्राई करके लिया है। तो झटपट ये मछली अब हमारी ग्रेवी में पक जाएगी। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा देर ग्रेवी में पकने दोगे तो मछली जो है टूट सकती है। तो बस तीन से चार मिनट इसे मीडियम फ्लेम पर पकने दे। एक बार हल्के हाथों से मैं इसे पलट देती हूँ, बिल्कुल हल्के हाथों से। आप इस Fish Curry को गेहूं की रोटी, बाजरे की रोटी या फिर चावल के साथ भी खा सकते हो। बहुत ही खाने में मज़ेदार लगती है। बिल्कुल आसान और सिंपल तरीके से ये रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। तो आप एक बार इस Fish Curry को ज़रूर बनाकर ट्राई करना। तो यहाँ पर तीन से चार मिनट हो गए Fish Curry को बनते हुए। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। और माशाल्लाह देखिए गर्मा गर्म हमारी Fish Curry रेडी है। तो आप इसको इसकी ग्रेवी भी दिखा देती हूँ मैं। बिल्कुल हल्के हाथों से इसे सर्व करना है, वरना फ़िश जो है टूटने लगती है। तो देखिए ग्रेवी माशाल्लाह कितनी ज़बरदस्त बनी है। तो चलिए इसे गर्मा गर्म हम डिश आउट कर लेते हैं।
अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे Video को Like और share कीजिएगा और अगर आपने मेरे Channel को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe कर दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे याद रखिएगा। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।